दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि हमने अपने चैनल पे यूपीआई की एक सीरीज स्टार्ट की हुई है जिसमें आपको डिफरेंट वॉलेट या बैंक्स की इंफॉर्मेशन मिलती है जहां से आप UPI ID क्रिएट कर सकते हैं, UPI ID ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो इसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हमने जिस ऐप को शामिल किया है इसमें, उसका नाम है वॉलनट। जी हाँ दोस्तों, वॉलनट एक ऐसा ऐप है जिसके थ्रू आप यूपीआई ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो कैसे है यह पूरा प्रोसेस और क्या है ये Walnut App, तो इसके बारे में मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप हमारे इस वीडियो को यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही अगर आप इस वीडियो को हमारे किसी other social media platform like Facebook, Instagram या LinkedIn पे देख रहे हैं तो आप वहाँ पे हमसे कनेक्ट रहिएगा, क्योंकि वहाँ भी मैं रेगुलर अपडेट करता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी हम बात कर रहे हैं Walnut App पे UPI ID क्रिएट करने के बारे में। तो अगर आप यूपीआई बनाएं उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा Walnut App के बारे में इंफॉर्मेशन दे दूं। Walnut App को मैं बहुत पहले से यूज कर रहा हूं। Walnut App बेसिकली एक Expanse Manger App है। Expanse Manger से मेरा मतलब है कि आप जितनी भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस करते हैं तो कई बार हमारे पास मैसेज नहीं होते या मैसेज डिलीट हो जाते, या इतने सारे हम ट्रांजैक्शंस करते हैं, लाइक रिचार्ज करते हैं, बैंक ट्रांसफ़र करते हैं या कुछ भी अपने फ्रेंड्स रिलेटिव को पैसे ट्रांसफ़र करते हैं, तो हर एक छोटी से बड़ी ट्रांजैक्शंस का मैसेज रखना या या उनका डेटा बना के रखना ये पॉसिबल नहीं हो पाता। तो ऐसे में आप चाहें तो Walnut Expanse Manager का यूज कर सकते हैं। जब भी आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो आज आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके बैंक से या आपके जिस भी आप ऐप का यूज कर रहे हैं और ट्रांजैक्शंस के लिए या यूटिलिटी बिल पेमेंट्स के लिए, वो सभी नंबर से लिंक होते हैं। और आप जैसे ट्रांजैक्शन इनिशिएट करते हैं, ट्रांजैक्शन कंप्लीट होता है, उसका इन्फॉर्मेशन, उसका एसएमएस आपके पास आ जाता है, चाहे वो क्रेडिट का हो या डेबिट का हो, वो इन्फॉर्मेशन एसएमएस के थ्रू आपके पास आ जाता है। तो वॉलनट आपकी इसी ट्रांजैक्शंस एसएमएस को एनालाइज करता है और एनालाइज करके एक बहुत अच्छा रिपोर्ट आपको जनरेट कर आ, करके देता है। आप चाहें तो इस रिपोर्ट को Pdf में डाउनलोड भी कर सकते हैं या अपने ईमेल पे इसके स्टेटमेंट भी ले सकते हैं। तो बेसिकली देखें तो ये कमाल का ऐप है। कहने का मतलब आप मंथली जितना भी ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उस सभी की रिपोर्ट आपको एक जगह मिल जाती है। हालांकि आप इसके लिए आ, कुछ बैंक्स या वॉलेट्स भी आ, इसकी फैसिलिटी देते हैं, लेकिन आप अगर उसी वॉलेट से ट्रांजैक्शन करते हैं तो वो बस उसी का स्टेटमेंट दिखाएंगे। लाइक अगर आप गूगल पे का यूज कर रहे हैं या पेटीएम का यूज कर रहे हैं तो वो स्पेसिफिक जो ऐप है वो केवल उसी ऐप से हुए ट्रांजैक्शन को दिखाता है। लेकिन इस ऐप Walnut App के द्वारा आप किसी भी ट्रांजैक्शंस की आ, मतलब समरी को चेक कर सकते हैं, उसके स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस दिखाने के लिए और वॉलनट पे यूपीआई आईडी क्रिएट करने के लिए मैं आपको ले चलूँगा अपने मोबाइल स्क्रीन की तरफ, जहां मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ब्रीफ से बता सकूँगा। तो आइए चलते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पे और अभी हूँ मैं प्ले स्टोर के अंदर। यहाँ सिंपली आपको सर्च करना है Walnut, और ये देखिए Walnut App यहाँ को दिख गया है। और चूँकि मैंने इसको डाउनलोड किया हुआ है तो सिंपली मैं यहाँ से इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के साथ ही आप देख सकते हैं कि जो पहला इंटरफेस ओपन होता है वो कुछ इस तरीके का है। चूँकि मैंने इस पर अपना अकाउंट बनाया हुआ, आप चेक कर सकते हैं, यहाँ मैंने अपना अकाउंट बनाया हुआ है, तो इसलिए मुझे इसमें साइन अप करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब आप इसमें यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे पूरा जो भी मैंने इस मंथ में अभी तक खर्च किया है वो सारा आपको सभी स्पेंड्स आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। अगर आप चाहें तो किसी स्पेंड्स को यहाँ पे टैग कर सकते हैं, आपने इसको किस कैटेगरी में खर्च किया है, लाइक बिल्स, ग्रॉसरी, हेल्थ, तो काफ़ी अच्छा है। मतलब आप अपने एक एक पेमेंट की जानकारी रख सकते हैं। जे और साथ ही आप देख सकते हैं कि ये एक पचास रुपये का मैंने यूपीआई पेमेंट किया था, तो आप इसकी भी कैटेगराइजेशन कर सकते हैं कि लाइक जैसे अगर मैंने इसको शॉपिंग में खर्च किया है तो मैं यहाँ से सिंपली शॉपिंग पे क्लिक कर दूँगा, तो आप ये देख सकते हैं कि जो कैटेगरी वाइज है वो मुझे पता लग जाएगा कि यहाँ मैंने शॉपिंग पे इतना खर्च किया है या अदर अदर कैटेगरी में मैंने इतने ज़्यादा एक्सपेंस किए हैं। तो काफ़ी अच्छा ऐप है ये, आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं। साथ ही आप यहाँ अपने बैंक अकाउंट के बैलेंस को भी यहीं से चेक कर सकते हैं। आप जिस भी बैंक से ट्रांजैक्शन करेंगे ये बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड होता जाएगा। तो काफ़ी अच्छा ऐप है, अगर आप इसको यूज करेंगे तो काफ़ी सही लगेगा आपको। साथ ही अगर आप यहाँ पे देखें तो आप मंथली वाइज यहाँ पे समरी चेक कर सकते हैं। चूँकि मैंने इस ऐप को रिसेंटली डाउनलोड किया है, मैं पहले यूज करता था, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास अभी जून का ही स्टैटिक्स शो हो रहा है। अब जो इसमें एक सबसे अच्छी बात है कि आप यहाँ से इसका रिपोर्ट भी निकाल सकते हैं। रिपोर्ट निकालने के लिए सिंपली आपको यहाँ मेनू आइकन पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं वीकली समरी, वीकली समरी आप देख सकते हैं। और यहाँ सभी इंफॉर्मेशन जो भी स्पेंड आपने किया है उसकी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। और आप चाहें तो ईमेल स्टेटमेंट, यहाँ से आप ईमेल स्टेटमेंट करके आप कोई भी कस्टम डेट सेलेक्ट करके यहाँ से अप्लाई कर देंगे और आपकी ईमेल पे एक Pdf स्टेटमेंट भेज दिया जाएगा। तो काफ़ी बेहतरीन ऐप है ये। अब आते हैं इसके यूपीआई सेक्शन के बारे में। तो यहाँ पे एक रूपी का सिंबल बना हुआ है बॉटम में, बॉटम में आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप जाएंगे और हाँ, यहाँ एक मैं बात आपको बताना भूल गया, यहाँ आप प्लस आइकन पे क्लिक करके, क्योंकि कई बार होता है कि हम कैश में बहुत सारा ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसकी तो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं आ पाएगी, या उस कैश ट्रांजैक्शन के लिए तो हमारे पास कोई एसएमएस नहीं आता है। तो आप चाहें तो यहाँ से भी कैश स्पेंड्स की एक कैटेगरी बना सकते हैं। तो आप चलिए चलते हैं अपने यूपीआई सेक्शन की तरफ। यूपीआई सेक्शन में आपको पहला इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब आप जैसे यहाँ पे पे क्लिक करेंगे तो अब आपको दिख रहा होगा कि आप UPI ID के थ्रू, बैंक अकाउंट के थ्रू या कॉन्टैक्ट के थ्रू आप पैसे सेंड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे सेटिंग पे अगर आप आएंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने अपना आईसीआई और एचडीएफसी का अकाउंट इसमें ऐड किया हुआ है। प्राइमरी में मैंने अपना आईसीआई का रखा हुआ है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा UPI ID आपको दिख जाएगा nine zero three four five six four double nine two at the rate P N B pay. जो वॉलनट है वो पी एन बी के साथ काम कर रहा है, इसलिए आपको पी एन बी पे के नाम से UPI ID मिल रही है। साथ ही आपको यहाँ पे एक क्यूआर कोड भी मिल जाता है, तो जिसका, जिसको स्कैन, स्कैन करके कोई भी आपको पेमेंट कर सकता है। तो काफ़ी अच्छा ऐप है ये। और साथ ही आपको Expanse Manager के साथ, एक बहुत अच्छा Expanse Manager के साथ यूपीआई का भी इसमें ऑप्शन मिल जाता है। तो आप भी इस ऐप को यूज करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको इसका एक्सप्रेस, Expanse Manager का फंक्शन कैसा लगा, इसका यूपीआई फंक्शन कैसा लगा। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं एक बार दोबारा याद दिला दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेंगे ताकि आपको मेरी दी गई वीडियो की अपडेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।